अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खुश होंगे। अल्लाह आप सबको अपने अपने घरों में आबाद रखे। Welcome करती हूँ आपको अपने चैनल Fifi's life vlog में। आज है जी sunday और मैंने किया है बहुत ही सिंपल सा नाश्ता, चाय विद सम टोस्ट, क्योंकि आज करने हैं हमने बहुत सारे काम और बहुत सारा फ़न भी। तो let's start the day. मैंने सबसे पहले ही काम चूज़ किया है अपने क्लोज़ेट को ठीक करना, जो कि मेरे लिए बहुत हेक्टिक हो जाता है। हालांकि मैं पूरे हफ्ते के कपड़े दूसरे कबर्ड में सेट करके रखती हूँ, लेकिन उसके बावजूद आप इसकी हालत देखिए कितनी मेसी हो रहा है और मतलब कुछ भी organise नहीं है। तो इसे आज करेंगे organise और सिस्टर आने वाली हैं, उनके आने से पहले इसे सेट कर देते हैं। एक ड्रॉ ऑलरेडी सेट हो चुका है, ये हम करेंगे लास्ट में। और जी आज निकालेंगे कुछ कपड़े, डिक्लटर करेंगे, ये जी हैं बिल्कुल वेस्ट करने के लिए। थोड़ी सी ब्रेक ली है और खाते हैं हम फ्रूट्स और दोबारा शुरू हो जाएंगे अपने काम पे। ये जी मेरा दूसरा कबर्ड है, इसे मैंने सेट किया है अपने वीकली ड्रेसेस के लिए, जो कि मुझे ऑफिस के लिए चाहिए होते हैं। तो मैं पूरे वीक के लिए सेट करके एक साइड पे रख देती हूँ ताकि पूरे वीक में मुझे मुश्किल ना हो, और इसे आयरन करके मैं सेट कर देती हूँ। सिस्टर आ गई थी और वो लाई थी मेरे लिए तहज़ीब बेकरी के almond biscuits, जो कि मेरे फेवरेट हैं। वो जब भी लाहौर जाती हैं तो वहाँ से खलीफा नान खटाइयाँ और इस्लामाबाद से ये तहज़ीब बिस्किट्स, ये मेरे फरमाइश होती है उनके लिए कि वो लेके आएँ, और उनका बहुत बहुत शुक्रिया कि हर बार वो मेरी फरमाइश को पूरा भी करती हैं। वो गई थी हिल स्टेशंस और वो वहाँ की काफ़ी वीडियोस बना के लाई हैं, उनके चैनल पे वो वीडियोस मौजूद हैं, आप उन्हें ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। और बहुत ही अमेजिंग व्यू उन्होंने पाकिस्तान के दिखाए हैं। और ये है जी तहज़ीब बेकरी के बिस्किट्स। उसके बाद जी उसे रख दिया था मैंने साइड पे, क्योंकि वो मैं ऑफिस लेके जाती हूँ और मुझे बहुत पसंद है। और फिर हमने खाई कुछ निमको चाय के साथ और फिर हम निकल पड़े आउटिंग के लिए। और हम जा रहे थे sea view के McDonald, जहाँ पे पूरा वीक सेवेंटी फिफ्थ इंडिपेंडेंस डे के हवाले से उन्होंने सेलिब्रेशंस की हैं और पाकिस्तान के जो डिफरेंट सूबे हैं और उनके कल्चर को प्रमोट किया है। और उसी के मुताबिक आज भी उनका वहाँ डे है। किसी ने हमें रिकमेंड किया था कि आप जाइएगा तो आपको अच्छा लगेगा। हम पहुंच गए थे McDonald और आज ये कर रहे थे सेलिब्रेट सिंधी कल्चर को। उन्होंने अपने स्टाफ को भी सिंधी आउटफिट्स में मतलब आज उनको असाइन किया हुआ था और वो McDonald के बाहर उन्होंने एक सिंधी कल्चर से रिलेटेड एक सेटअप बनाया हुआ था। मेरी सिस्टर ने किया था Burger with fries order और उसके बाद मैंने उन्हें ट्रीट दी थी आइसक्रीम की, उनकी फेवरेट जो कि है इट्स ओरियो। हाँ जी, ये ओरियो है और ये उन्होंने बर्गर ऑर्डर किए थे तो मैंने उनके लिए आइसक्रीम ऑर्डर की। मैंने अपने लिए ऑर्डर नहीं की थी क्योंकि मेरे घर में ऑलरेडी आइसक्रीम पड़ी है और मैं काफ़ी दिनों से कंटिन्यू आइसक्रीम खा रही हूँ। बाहर का व्यू बहुत ही अमेजिंग था, हालांकि यहाँ बहुत ज़्यादा रश था लेकिन उसके बावजूद आ, मतलब मज़ा आ रहा था क्योंकि एक तो कराची का वेदर भी बहुत अच्छा हो चुका है और पूरे हेक्टिक वीक के बाद जब आपको कुछ फ़न करने के लिए मिलता है या कुछ ऐसी एक्टिविटी जो आपकी रूटीन से हट के होती है तो आपको ऑब्वियसली अच्छी लगती है। लेकिन रश होने की वजह से हम पानी की साइड पे नहीं जा सके थे क्योंकि बेतहाशा पार्किंग में भी रश था और लोग भी काफ़ी मौजूद थे। और पर पर व्यू नो डाउट बहुत ही अच्छा था, भुट्टे बन रहे थे और लोग भुट्टे भी इंजॉय कर रहे थे, पापड़ इंजॉय कर रहे थे। और चूँकि ये जो sea view के किनारे पे McDonald बना हुआ है तो इसके व्यू की वजह से भी यहाँ कुछ काफ़ी रश होता है। लेकिन ओवरऑल बहुत अच्छा इन्वायरमेंट था और वेदर भी अच्छा होने की वजह से बहुत रिलैक्सिंग लगा। काफ़ी देर हम वहाँ बैठे, हमने व्यू को एंजॉय किया और फिर हम वहाँ से जी निकल गए क्योंकि उसके बाद हमें करनी थी ए, कुछ शॉपिंग। ये मंथली शॉपिंग नहीं है, आ, कुछ चीज़ें थी जो ख़त्म हो चुकी थी, अभी टेन टू ट्वेल्व डेज़ बाकी हैं तो हमने सोचा जी इस पार्क यहाँ से करीब है तो वहाँ से ले लेते हैं। तो हमने कुछ चीज़ें जो ज़रूरत की थी दस बारह दिनों में काम आ सकती थी वो ले ली। ऑयल मैंने ज़्यादा ही ले लिया था क्योंकि ऑयल बहुत ज़्यादा यूज़ होता है तो नेक्स्ट मंथ में हम इसे कम कर लेंगे अगर मतलब बच भी गया, क्योंकि मैं और मेरी मदर सिर्फ हम दो ही मेंबर्स हैं मेरी फैमिली में, मेरे घर में। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह तमाम सिस्टर्स मैरिड हैं, आती जाती रहती हैं, बट इतना ज़्यादा हमारा ग्रॉसरी का ख़र्चा नहीं होता क्योंकि आ, मैं ज़्यादातर बाहर से कभी-कभी लेट हो जाती हूँ तो बाहर से ले आती हूँ, कुकिंग मैं थोड़ी कम करती हूँ। बहुत ही थक जाने के बावजूद जब मैं घर पहुँची तो मेरा फेवरेट शो तारक मेहता मैंने देखा विथ आइसक्रीम, जो कि मैंने आपको बताया था कि मैंने सुबह नहीं खाई थी, और बस मैंने वो एंजॉय की और अपना कुछ मी टाइम एंजॉय किया, अपने दिमाग को रिलैक्स किया। और उसके बाद मैंने पैक किए अपने लिए कुछ फ्रूट्स कट करके। मुझे फ्रूट्स ले जाना इजी भी लगता है लंच के लिए और हेल्दी भी होता है, तो I am highly recommend जो लंच नहीं करते वो इस तरह के कोई फ्रूट्स साथ ले जाएं। और उसके बाद मैंने अपना सेट किया कल का आउटफिट जो मुझे ऑफिस पहन के जाना था।
This is the class which I chose for tomorrow and uh, इसको अच्छे से प्रेस की है but still it's
अब मैं इसे करूँगी प्रेस और आपसे मैं मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो काइंडली like कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए।
um.
मैं न्यू यूट्यूबर हूँ, कोई मिस्टेक हो जाए तो उसे इग्नोर कीजिए। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिए और अपना बहुत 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 ख्याल रखिए। नई वीडियो आने तक अल्लाह हाफिज़।